प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों को class 5 रिमझिम का सत्रहवां पाठ chhoti si hamari nadi, इसका मैं फुल एक्सप्लेनेशन करने जा रही हूँ। और इससे पहले बच्चों मैं class 5 रिमझिम का सारा वीडियो बना चुकी हूँ और बहुत ही अच्छे से मैं समझा कर पढ़ाई हूँ, समरी, क्वेश्चन आंसर और फुल एक्सप्लेनेशन। तो उन सबको देखने के लिए आप ऊपर दिए गए आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं या प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और बच्चों, आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं, chhoti si hamari nadi. इनके कवि कौन हैं? रविंद्रनाथ ठाकुर जी हैं, जिसको लोग रविंद्रनाथ टैगोर जी भी बोलते हैं। तो पाठ शुरू करते हैं। chhoti si hamari nadi, टेढ़ी मेढ़ी धार, गर्मियों में घुटने भर भिगोकर जाते पार। पार जाते ढोर डंगर बैलगाड़ी चालू, ऊंचे है किनारे इसके पाट इसका ढालू। पेटे में झकाझक बालू कीचड़ का ना नाम, कांस फूले एक पार उजले जैसे घाम। दिन भर किचपिच किचपिच करती मैना डार डार, रातों को हुआ हुआ कर उठते सियार। अमराई दूजे किनारे और तारवन, छाहों छाहों ब्राह्मण टोला बसा है सघन। कच्चे बच्चे धार कछारों पर उछल नहा लें, गमछों गमछों पानी भर भर अंग अंग पर ढालें। कभी कभी वे साँझ सकोरे सकारे निपटा कर नहाना, छोटी छोटी मछली मारे आंचल का कर छाना। बहुएं लोटे थाल मांजती रगड़ रगड़ कर रेती, कपड़े धोती घर के कामों के लिए चल देती। जैसे ही अषाढ़ बरसता भर नदियां उतराती, मतवाली सी छूटी चलती तेज धार दन्नाती। वेग और कोलाहल कलकल के मारे उठता है कोलाहल, गंदले पानी में घिरनी भंवरी भंवराती है चंचल। दोनों पारों के वन वन में मच जाता है रोला, वर्षा के उत्सव में सारा जग उठता है टोला। तो इनके कवि रविंद्रनाथ ठाकुर जी हैं। अब मैं इसका अर्थ समझाकर पढ़ाऊंगी बच्चों। chhoti si hamari nadi टे, टेढ़ी मेढ़ी धार। कवि कहते हैं कि छोटी सी हमारी नदी जब बहती है तो टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है। गर्मियों में घुटने भर भिगोकर जाते पार। और गर्मियों के मौसम में जब पानी का जलस्तर कम हो जाता है तो उस समय केवल घुटने भर पानी ही रहता है, जिसके कारण लोग नदी के पार चले जाते हैं, यानी आसानी से नदी पार कर लेते हैं। पार जाते ढोर डंगर बैलगाड़ी चालू। तो क्या होता है, पार जाते ढोर डंगर, मतलब ढोर डंगर बोला गया है जानवर को।
तो क्या होता है, ढोर डंगर जो है जानवर और बैलगाड़ी, जिसमें बैल लगे हुए जो गाड़ी होती है वह भी आसानी से पार हो जाते हैं क्योंकि कम पानी रहता है। ऊंचे हैं किनारे इसके पाट इसका ढालू, तो इसका किनारा, नदी का किनारा कैसा है, ऊंचा है और पाट इसका ढालू और बीच का भाग जो है ढालू है, मतलब ढलान है, मतलब अधिक पानी नहीं है, आसानी से जानवर, बैलगाड़ी या बच्चे, आदमी लोग आसानी से पार जा सकते हैं। पेटे में झकाझक बालू कीचड़ का ना नाम, कांस फूले एक पार उजले जैसे घाम। तो पेटे किसको कहा गया है, पेंदे में, जो उसका नीचे लेवल में जो है झकाझक बालू है, एकदम बढ़िया बालू, सुंदर बालू उसमें है और कीचड़ का ना नाम, उसमें नदी में कीचड़ का नामो निशान तक नहीं है। कांस फूले एक पार उजले जैसे घाम, कांस के फूल खिलने पर धूप जैसे सफेद दिखते हैं, उस तरह का सुंदर दृश्य दिखाई देता है। दिन भर किचपिच करती मैना डार डार, और क्या होता है, दिन भर जो है मैना किचपिच, मैना की आवाज़ होती है तो मैना क्या करती है, दिन भर किचपिच किचपिच करती रहती है, मतलब अपनी आवाज़ निकालती रहती है। डार डार मतलब पेड़ के डाल डाल पर जाकर। रातों को हुआ हुआ कर उठते सियार, और रात को क्या होता है, हुआ हुआ सियार जो है उसका आवाज़ हुआ हुआ कर वह बोलता है। रात को जो है सियार हुआ हुआ कर आवाज़ निकालता है। अमराई दूजे किनारे और तारवन, और आम का बाग एक किनारे है और दूसरे किनारे पर क्या है, तार का वृक्ष है। तार एक तरह का पेड़ होता है, बहुत ही लंबा होता है। तो एक किनारे पर अमराई है, मतलब आम का बाग है, और दूसरे किनारे पर तार का वृक्ष है। छाहों छाहों बामन टोला बसा है सघन, और वृक्ष के छांव में ब्राह्मण टोला बसा हुआ है। ब्राह्मण एक जाति होता है, जैसे राजपूत होता है, कायस्थ होता है, तो जाति का नाम है ब्रह्म ब्राह्मण। तो छाहों छाहों में, पेड़ के छाहों में ब्राह्मण टोला बसा हुआ है, समूह में, मतलब घना समूह में बहुत सारे वहाँ पर ब्राह्मण टोला में लोग रह रहे हैं। कच्चे बच्चे धार कछारों पर उछल नहाले। कच्चे बच्चे कहा गया है छोटे बच्चे, तो छोटे बच्चे क्या कर रहे हैं, वहाँ पानी के किनार किनारों पर उछल उछल कर नहा रहे हैं। गमछों गमछों पानी भर भर अंग अंग पर ढाले, और गमछों मतलब तौलिया में पानी भर भर कर वो लोग क्या कर रहे हैं, बच्चे लोग अपने अंग अंग पर मतलब अपने शरीर पर पानी ढाल रहे हैं, मतलब डाल रहे हैं। कभी कभी वे साँझ सकारे निपटा कर नहाना, छोटी छोटी मछली मारे आंचल कर, आंचल का कर छाना। तो कभी कभी वे लोग क्या करते हैं, बच्चे लोग साँझ सकारे मतलब शाम और सवेरे निपटा कर नहाना। जब वो लोग नहा लेते हैं तब क्या करते हैं, छोटी छोटी मछली भी मारते हैं। और किस तरह से मछली मारते हैं, आंचल का कर छाना। और जिस तरह माँ लोग साड़ी पहनती हैं तो आंचल होता है ना, पल्लू साड़ी का, उसी तरह वो लोग क्या करते हैं, कपड़े का आंचल जैसा बनाकर उसमें दो बच्चे होते हैं, एक तरफ से एक बच्चे, दूसरे तरफ से दूसरे बच्चे, तो इस तरह से पानी में मछली छान लेते हैं। जिस तरह आप लोग चाय छानते हैं, हम लोग घर में चाय छानते हैं ना, या कोई भी चीज़ काढ़ा बनाते हैं या कुछ भी बनाते हैं तो एक छन्नी होता है उसमें छान लेते हैं। तो उसी तरह बच्चे लोग क्या करते हैं, छोटी छोटी मछली को पानी पानी से एक कपड़े के सहारे छान कर निकाल लेते हैं। बहुएं लोटे थाली मांजती रगड़ रगड़ कर रेती। और बहुएं जो है, वहाँ की जो बहुएं हैं वो लोग क्या करती हैं, लोटे और थाली रगड़ रगड़ कर रेती से, मतलब रेती किसको कहा गया है, बालू से रगड़ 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 कर अपने लोटे और थाली को मांजती है, मतलब साफ करती है। कपड़े धोती घर के कामों के लिए चल देती। और फिर वो लोग क्या करती हैं, कपड़े भी धोती हैं और घर के कामों के लिए फिर चल देती हैं। जैसे ही आषाढ़ बरसता भर नदियाँ उतराती, मतवाली सी छूटी चलती तेज धार दन्नाती। तो क्या होता है, जैसे ही आषाढ़ का महीना आता है, आषाढ़ का महीना बरसात का महीना होता है, मतलब पूरे आषाढ़ महीना में बारिश ही बारिश होती रहती है। कोई ऐसा ही एक दिन दो दिन होता होगा जिस दिन बारिश नहीं बरसती होगी, बाकी सारे दिन जो है बारिश ही होती है। तो जैसे ही आषाढ़ का महीना आता है तो क्या होता है, बारिश होने के कारण भर नदियाँ उतराती, पूरी नदियाँ जो है भर जाती है और उतराती है, मतलब बहुत सारा पानी उसमें हो हो जाता है। मतवाली सी छूटी चलती तेज धार दन्नाती। और मतवाली सी क्या होती है, नदियाँ पानी के पानी भर जाने के कारण मतवाली हो जाती है और तेज धार उसमें हो जाता है, तेज गति से पानी बहने लगती है। वेग और कलकल के मारे उठता है कोलाहल। वेग मतलब तेज गति और कलकल, पानी का आवाज़, कलकल की आवाज़ होती है तो क्या होता है, चारों तरफ शोर मच जाता है, पता चल जाता है कि नदी में पानी भर गया है। गंदले जल में घिरनी भमरी भमराती है चंचल।
क्या होता है, जब तेज गति से पानी बारिश के कारण पूरी नदी में जब पानी भर जाता है तो क्या होता है, पानी गंदा हो जाता है थोड़ा, और उसमें घिरनी भमरी मतलब गोल भंवर जैसा उसमें, जैसे कि कोई घिरनी आप देखते होंगे, कभी मेला गए होंगे तो क्या होता है, गोल गोल चक्कर काटता है, उसी तरह क्या होता है, जब बारिश होती है और पानी जब गंदा हो जाता है पानी, तो उसमें गोल गोल भंवर जैसा उठता है, पानी चंचल हो जाता है, मतलब उसमें उथल पुथल होने लगता है और उसमें गोल भंवर के जैसा, चक्र के जैसा पानी घूमने लगता है। दोनों पारों के वन वन में मच जाता है रोला, मतलब दोनों पार के वन वन में, जंगलों में क्या होता है, शोर मच जाता है। और वर्षा के उत्सव में सारा जग उठता है टोला। और बारिश जब होती है तो क्या होता है, उत्सव मतलब त्योहार, बारिश होने के कारण ऐसा लगता है कि सारा जग मतलब संसार, तो सारा संसार और जो वहाँ के लोग हैं, निवासी हैं, जहाँ पर टोला बना हुआ है, जहाँ बहुत सारे समूह में लोग रह रहे हैं नदी के किनारे, तो वहाँ पर उत्सव जैसा माहौल हो जाता है, बहुत ही सुंदर माहौल हो जाता है। ऐसा लगता है कि उत्सव कोई त्योहार मनाया जा रहा है। तो इसको कौन लिखे हैं, रविंद्रनाथ ठाकुर जी लिखे हैं। तो बच्चों आप लोग समझ गए होंगे एक छोटी सी नदी का कितना सुंदर वर्णन किए हैं कवि ने, बहुत ही सुंदर वर्णन किए हैं। और इसमें देखिए नीचे सारांश भी दिया गया है, तो मैं आपको सारांश पढ़ के सुना देती हूँ, तो आपको पूरी कविता का अर्थ समझ में आ जाएगा। देखिए chhoti si hamari nadi, तो इसका सारांश है। chhoti si hamari nadi में कवि रविंद्रनाथ ठाकुर बताते हैं कि हमारी एक नदी है जो छोटी है और जिसकी धार टेढ़ी मेढ़ी है। गर्मियों में इसमें कम पानी होता है, अतः उसे पार करना आसान होता है। पानी बस घुटने भर तक ही होता है। मतलब क्या होता है, गर्मियों के समय में पानी सूख जाता है तो उसमें घुटने भर ही पानी होता है, तो लोग आसानी से पार कर जाते हैं। जैसे कि बैलगाड़ी इसमें आराम से पार कर जाता है। इस नदी के किनारे ऊंचे ऊंचे पाट ढालू हैं। इसके तल में बालू कीचड़ का नामो निशान नहीं है, मतलब बहुत ही स्वच्छ पानी है। और इसके दूसरे किनारे पर तार के वन है, जिसकी छाहों में ब्राह्मण टोला बसा हुआ है। तो नदी के किनारे क्या है, तार का वृक्ष है और उसकी छांव में ब्राह्मण का टोला बसा हुआ है। ब्राह्मण एक जाति का नाम है, तो वहाँ पर एक टोला के रूप में, समूह के रूप में वहाँ पर लोग रह रहे हैं। वे नदी में नहाते हैं और उसके बाद अगर समय बचा तो मछली भी मारते हैं।
उनके घर की स्त्रियां बालू से बर्तन साफ करती हैं, फिर कपड़े धोती हैं और इसके बाद वे घर चली जाती हैं वहाँ के काम करने। तो नदी के रहने के कारण क्या होता है, सारा काम आसान हो जाता है। लोगों को जो है साफ सफाई के लिए पानी भी मिल जाता है। वहाँ नदी से लोग मछली भी पकड़ लेते हैं, नहा बच्चे लोग नहाते भी हैं, बैलगाड़ी इस पार से उस पार चले जाते हैं। लेकिन जैसे ही आषाढ़ का महीना आता है, खूब पानी बरसने लगता है, क्योंकि आषाढ़ का महीना जो होता है वह बारिश का महीना होता है, तो बहुत पानी बरसने लगता है और यह नदी पानी से भर जाता है। तब इसकी धार क्या होती है, बहुत ही तेज हो जाती है। इसकी कलकल की आवाज़ से चारों तरफ कोलाहल मच जाता है, मतलब शोर शराबा होने लगता है। बरसात के दौरान नदी में भंवरे भी देखने को मिलती है, मतलब उसमें जो है गोल गोल चक्र के जैसा घूमता हुआ पानी नजर आता है। लोग झुंड में वर्षा का उत्सव मनाते हैं। तो छोटी सी नदी, इसका यह सारांश था, मतलब शॉर्ट रूप में, इसमें इजी रूप में आप लोगों को समझा दिया गया है। तो आशा है बच्चों आप लोगों को सारा पाठ अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा और एग्जाम के लिए अच्छी तरह तैयार कर लीजिएगा। और बच्चों आप मेरे चैनल DEVZ NAGRI को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन बटन है उसे क्लिक कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा कि आपको यह पाठ कैसा लगा। नए पाठ के साथ फिर मैं मिलूंगी बच्चों। धन्यवाद।